सिर्सा से भड़ी खबर से हमने आ रही है जहां पर मुख्य मंत्री मनोहर लाल का सिर्सा प्रवास का आज दूसरा दिन है डबबाली हलके के तीन गाउं में जन समपात करेंगे कई विगास परियोजनाओं का भियोद खाइटन और शिला ने आज गया चाहेगा पहले दिन यानी की बीते कल कालावली मेत्रेसर करोड की परियोजनाओं की सौखात सियम मनोहर लाल लेती थी और तीन दिन के प्रवास पर है मुख्य मंत्री आज दूसरा दिन है डबबाली विधानसभा में होंगे तीन कारिकरम है मुख्य मंत्री के यहाँ पर और तीन जगा जन समवाद कारेक्रम के जरिये लोगों की समस्याओं को सुनेंगे साथ ही साथ बीते कल भी हमने देखा कि किस तरीके से जहे है केर हों या फिर बड़ा गुड़ा गाओं यह काला वली और भ्रस्ट अधिकारियों पर भी शिकन जाका सेट्रां तुरहन वूंगा है तो आज मुख्यमंत्री डवाली में होंके और डवाली में भी तीन कारिक्रम है डवाली विधानसभा है आपको ये भी बता दें कि तीन दिन के प्रवास 13, 14, 15 में के प्रवास पर हैं सिरसा के और इस दोरान भारी संख्या में लोग भी कहुंच रहे हैं अपनी समस्याओं को लेकर जनसमबात के जरिये मुख्यमंत्री मनोहरलाल समस्याओं को सुनते हुए भी नजर आया और साथी साथ उनके साथ सिरसा की सांसथ सुनीता दुकल भी साथ में मौचूद रहे हैं ये बड़ी कबर आपको बता रहे हैं आपको बता दें कि पहले दिन 63 करोड की दूचा जूड़ चुके हैं नकुल जानकारी चाहेंगे आसीम का सिरसा प्रवास का दूसरा दिन है क्या कुछ खास रहने वाला है कौन-कौन से कारिकरम कहां कहां पर होंगे पर पहला जन्समबाद कारिकरम होगा उसके बाद मुक्यमंतरी डवाली गाउं में जाएंगे वहाँ पर जन्समबाद कारिकरम करेंगे उसके बाद गूरी वाला में बनने जा रही राज के महाविद्याले का पत्र रखा जाएगा वहाँ पर पाउडेसिं स्टोन रखा जाएगा उसके बाद गाउं गंदा में इसके कारिकरम है जहां पर मुक्यमंतरी कुछ देर शिर्कत करेंगे और अंतिम कारिकरम जो पिल्कुल सिर्चा जिने के अंतिम चौर पर है राजस्तान बोर्डर पर अभूग शेहर गाहों पड़ता है जो चुटला चुटला गाहों के पास है और वहाँ पर जंसमबात कारिकरम होगा तो इस तरह की कारिकरम रखे गए हैं मुक्यमंतरी के लगबद साथे दस बदी मुक्यमंतर जिनका उतकातन और शीरानयास मुख्यमंत्री अपने इन कारेक्रमों के साथ-साथ उनका उतकातन और शीरानयास भी करेंगे चले बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जहनकारी के लिए नजर बना के रखे अपड़ेट हम आपसे लेत रहेंगे